World cup शुरू होने में ज़्यादा वक्त नहीं बचा है, ऐसे में हर कोई अपनी अपनी राय World Cup को लेकर दे रहा है। ये बता रहा है कि कौन सी टीम जीत सकती है या फिर कौन सी टीम किस पर भारी पड़ सकती है। south africa के एक दिग्गज क्रिकेटर हैं जो कि अब रिटायरमेंट ले चुके हैं और वो हैं ab de villiers. उन्होंने भी एक भविष्यवाणी की है World Cup को लेकर। उन्होंने बताया है कि कौन-कौन सी टीमें सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की कर सकती हैं। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि ab de villiers ने क्या कुछ कहा अपने स्टेटमेंट में। निश्चित रूप से भारत, मुझे लगता है कि वो वहां दोबारा जीत हासिल करेंगे। ये एक फेरी टेल विश्व कप होने जा रहा है। भारत, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया तीन बड़ी टीमें सेमीफाइनल में होंगी। फिर मैं दक्षिण अफ्रीका के साथ जाना चाहता हूं। हालांकि पाकिस्तान के पास भी अच्छा मौका है, तो चौथी टीम दक्षिण अफ्रीका होगी। मैं World Cup सेमीफाइनल के लिए तीन गैर उपमहाद्वीप टीमों के साथ गया हूं, जो बहुत जोखिम भरा है, लेकिन मैं इस पर कायम रहूंगा क्योंकि मुझे लगता है कि विकेट अच्छे होंगे। मुझे नहीं लगता कि विश्व कप में टूर्नामेंट के दौरान खराब विकेट देखने को मिलेंगे। तो ab de villiers का मानना है कि इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया और एक south africa भी, ये चार टीमें जो हैं इस सेमीफाइनल खेल सकती हैं। बाकी देखना होगा कि कौन-कौन सी टीमें सेमीफाइनल में जाती हैं और कौन सी टीम World Cup जीती है। देखा जाए तो जो टक्कर है वो बहुत ही ज़्यादा कांटे की होने वाली, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड सच में बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। और जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया परफॉर्म कर रही है टेस्ट में, ओडीआई में, टी ट्वेंटी में, हर फॉर्मेट में उसका दबदबा चल रहा है ऑस्ट्रेलिया का। और इंग्लैंड भी जिस तरह से परफॉर्म कर रही है, और अब तो बेन स्टोक्स की वापसी भी हो गई वनडे cricket में, इंग्लैंड की टीम की तरफ से वो खेलेंगे ओडीआई में, World Cup में, तो ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि बेन स्टोक्स जिस लेवल के खिलाड़ी हैं हर किसी को पता है कि किस तरह वो बल्लेबाजी करते हैं, किस तरह वो गेंदबाजी करते हैं, ऑलराउंडर हैं। 2019 में भी उन्होंने अपनी टीम के लिए कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था और 2022 की टी ट्वेंटी World Cup में भी उन्होंने अपनी टीम के लिए कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था और अपनी टीम को जिताया भी था। तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड और साथ ही साथ south africa में बहुत ही ज़्यादा उभरती हुई बहुत अच्छी टीम है और वो भी कड़ी टक्कर दे सकती है। और इंडिया को यहाँ पे एक फ़ायदा हो सकता है कि इस बार जो World Cup है वो इंडिया में ही ऑर्गेनाइज हो रहा है, इसलिए अपनी धरती का फ़ायदा team india को उठाना ही पड़ेगा, क्योंकि देखा जाए तो विकेट्स पे इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी खेलने के लिए, क्योंकि इंडिया में ही खेल के बड़े हुए जो भारतीय खिलाड़ी हैं, रोहित शर्मा हैं, वो ब-, बहुत अच्छे से जानते हैं इंडिया के पिचेस को। शुभमन गिल हैं, अहमदाबाद में बहुत अच्छा रिकॉर्ड उनका, विराट कोहली हैं, उनका भी बहुत अच्छा इंडियन पिचेस पे रिकॉर्ड है। तो इन सब बल्लेबाजों को चलना होगा ओडीआई cricket में। और अगर देखा जाए तो शुभमन गिल और विराट कोहली का ओडीआई स्टैट से बहुत अच्छा है, इन दोनों का चलना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ कप्तान रोहित शर्मा का भी चलना बहुत ज़रूरी है। और जो नंबर चार की प्रॉब्लम है team india में, वो भी देखना होगा कि कौन सा बल्लेबाज सॉल्व करता है। श्रेयस अय्यर की वापसी अगर हो जाती है World Cup तक तो ये बहुत अच्छी बात है। और नंबर पाँच पे तो हमें के एल राहुल खेलते हुए नजर आ ही जाएंगे। बाकी आपको क्या लगता है कि कौन-कौन सी टीमें सेमीफाइनल में जा सकती हैं World Cup के लिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।